Subscribe कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए।
तो आ गए हैं आप तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं किसके बारे में, Heredity के बारे में और Inherited ट्रेट के बारे में, और इसी के साथ साथ हम लोग मेंडल्स का जो कंट्रीब्यूशन था उसके बारे में थोड़ा सा एक इंट्रो टाइप मिलेंगे। फिर अगले वीडियो में हम लोग उसे डिटेल में क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जानेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। Heredity क्या होती है? जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि Heredity वो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जो कि हम लोग अपने पेरेंट्स से लेते हैं, यानी कि the characteristic which are transferred from parents to their offspring is called heredity. ठीक है, मतलब कि पेरेंट्स से पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में जो कैरेक्टरिस्टिक जाती हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, उन्हें हम लोग Heredity कहते हैं। अब जैसे कि अब देखिए, अब जो हमने अपने पेरेंट्स से लिया ट्रेट, ट्रेट क्या होती है, कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है, तो जो हमने अपने पेरेंट्स से लिया उसे हम लोग कहते हैं Heredity. अब जो ट्रेट्स होते हैं, जो कैरेक्टरिस्टिक होती है, वो दो टाइप के होते हैं। पहला हमारा होता है एक्वायर्ड ट्रेट, दूसरा हमारा होता है Inherited ट्रेट। क्या? एक्वायर्ड ट्रेट और Inherited ट्रेट। ध्यान से सिर्फ सुनते चलिए और लिखते भी चलिए, अपनी कॉपी और पेन को ले लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक्वायर्ड ट्रेट वे ट्रेट होती हैं जो हमारे अंदर इन्वायरमेंट के रिस्पॉन्स में डेवलप होती हैं। जैसे मान लीजिए प्यारे बच्चों, क्या हुआ कि एक दिन मैं खेल रहा था और खेलते खेलते ही क्या हुआ कि मेरा हाथ जो था वो टूट गया, मेरा हाथ नहीं, मेरा मान लीजिए पैर क्या है टूट गया। तो ये क्या हो गया प्यारे बच्चों, ये हो गया एक्वायर्ड ट्रेट। ये भी मेरी एक कैरेक्टरिस्टिक है कि मेरा पैर टूटा है, लेकिन ये एक्वायर्ड ट्रेट है, ये मुझे मेरे पेरेंट्स से नहीं मिला है, ठीक है। ये मैंने इन्वायरमेंट के रिस्पॉन्स में पाया है कि मतलब आसपास में कुछ करते वक्त मुझे हो गया। अब जैसे कि इसी तरह से मान लीजिए एक दिन मैं क्या कर रहा था, कोई काम कर रहा था, तब तक मेरा हाथ की जो एक उंगली है वही कट गई। तो मेरी एक कैरेक्टरिस्टिक है कि मेरी उंगली कटी है, मेरी उंगली कटी है, ये मेरी कैरेक्टरिस्टिक है, लेकिन ये एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक है, ये एक्वायर्ड ट्रेट है जो कि मुझे अपने पेरेंट्स से नहीं मिली है। Inherited ट्रेट क्या होती है? दूसरा वाला Inherited, Inherited ट्रेट वो ट्रेट होती है जो कि हमें अपने पेरेंट्स से मिली होती है। जैसे यदि मेरा हेयर कैसा है, ब्लैक है प्यारे बच्चों, तो ये किसकी मदद से है? ये मेरे पेरेंट्स की वजह से है, क्योंकि मेरे पेरेंट्स का भी हेयर ब्लैक है, इसीलिए मेरा भी हेयर ब्लैक है। अब मान लीजिए मेरी आईज़ जो है वो कैसी है, वो ब्राउन है, तो ये कैसे है? ये भी मेरे पेरेंट्स की वजह से है, तो ये Inherited ट्रेट होता है। एक्वायर्ड ट्रेट और Inherited ट्रेट में अंतर समझ में आया? तो एक्वायर्ड ट्रेट वो ट्रेट होते हैं प्यारे बच्चों, एक्वायर्ड ट्रेट कौन से ट्रेट होते हैं? वो ट्रेट होते हैं जो कि हमें मिलते हैं, हमें, हमें मिलते हैं कैसे? इन्वायरमेंट के रिस्पॉन्स से। Inherited ट्रेट वे ट्रेट होते हैं जो कि हमने कहाँ से पाया है? अपने पेरेंट्स से पाया है, मतलब कि जो हमें हमारे पेरेंट्स से मिला है। तो ऐसे ट्रेट जो हमारे पेरेंट्स से ट्रांसफ़र होते हैं ऑफस्प्रिंग में, उसे हम लोग कहते हैं Inherited. और ऐसे ट्रेट जो कि इन्वायरमेंट के रिस्पॉन्स में डेवलप होते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं? उन्हें हम लोग कहते हैं एक्वायर्ड ट्रेट। इतना समझ में आया? अब प्यारे बच्चों इसी से रिलेटेड हम लोग और कई सारी चीज़ें देखेंगे।
अब प्यारे बच्चों हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, इसके बारे में, rule for inheritance of trait यानी कि मेंडल्स कंट्रीब्यूशन। अब इसमें हम लोग अगले, अगले वीडियो में क्या पढ़ेंगे, हम लोग प्यारे बच्चों ये पढ़ेंगे कि किस प्रकार से जो ट्रेट होते हैं उनका इनहेरिटेंस होता है, ठीक है। और इसी के साथ साथ उसमें मेंडल का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, उन्होंने कई सारे लॉ वहाँ पे दिया है, ठीक है। अब प्यारे बच्चों पहले, इससे पहले हम लोग अगले वीडियो में जाएँ, हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें जानना जरूरी है। पहला डोमिनेंट, डोमिनेंट कैरेक्टरिस्टिक वो कैरेक्टरिस्टिक होती है जो कि बहुत ही मतलब कि डोमिनेंट होती है, यानी कि वो यदि अल्टरनेटिव उसका रहे तो भी वो आ जाता है, ठीक है। इसके बारे में हम लोग देखेंगे अगले वीडियो में। और इसके बाद हम लोग देखेंगे रिसेसिव के बारे में, जिसका आइडेंटिकल रहना जरूरी होता है उस कैरेक्टरिस्टिक को ट्रांसफर होने के लिए, जो कि हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। अब प्यारे बच्चों हम लोग बात कर लेते हैं किसके बारे में, जीन के बारे में बात कर लेते हैं। जीन क्या होती है, देखिए जो हमारा क्रोमोसोम्स होता है, मतलब हमारे बॉडी के अंदर जो न्यूक्लियस होते हैं, मतलब जो हमने देखा था फर्टिलाइजेशन के दौरान जो जाइगोट का न्यूक्लियस होता है उसके पास क्या होते हैं, क्रोमोसोम्स। और क्रोमोसोम्स एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो कि डीएनए को क्या करते हैं, कैरी करते हैं। और प्यारे बच्चों जीन क्या होती है, जीन एकदम स्ट्रक्चर मतलब एकदम बेसिक सी यूनिट होती है इंफॉर्मेशन को कैरी करने के लिए। जो अलग-अलग जीन होती है वो अलग-अलग टाइप के इंफॉर्मेशन को क्या करती है, कैरी करती है। नहीं समझ में आया? जैसे मान लीजिए कोई एक आदमी है, उसके पापा जो, मान लीजिए कोई एक बच्चा है, इसके पापा बहुत लंबे हैं, ठीक है। अब इसके अंदर भी ये कैरेक्टरिस्टिक मान लीजिए आ गई कि ये भी बहुत लंबा है, इसकी जीन में भी आ गया। अब प्यारे बच्चों क्या होगा, ये बच्चा जो है इसकी जो जीन रहेगी वो पिट्यूटरी ग्लैंड को कहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ हार्मोन क्रिएट करो, तब ये बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो इस तरह से इसके अंदर ये कैरेक्टरिस्टिक आ गई। तो जो जीन होते हैं वे कंट्रोल करते हैं किसे, हमारे अलग-अलग टाइप के हार्मोन्स को, कि किस तरह से वे परफॉर्म करें। जैसा कि यहाँ पे इस, हमारे जीन ने क्या कहा कि पिट्यूटरी ग्लैंड से कहा कि ज़्यादा ग्रोथ हार्मोन प्रोड्यूस करें, तो ये बच्चा बड़ा हो गया, ठीक। तो इस तरह से प्यारे बच्चों अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक जो होती हैं वो किसकी मदद से कंट्रोल किए जाते हैं, जीन की मदद से कंट्रोल किए जाते हैं। और जो जीन होते हैं वो बहुत ही की रोल प्ले करते हैं हमारी मतलब कि जो बॉडी में क्या हो कि मतलब कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक आए, ठीक है। अब अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे किसके बारे में, इनहेरिटेंस ऑफ ट्रेट के बारे में देखेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहाँ पर आप लोग विजिट कीजिए, वहाँ पर आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। और यदि आप लोग यहाँ तक आ चुके हैं तो चैनल को Subscribe भी कर दीजिएगा, ठीक है।